जय माँ मरी आप सभी को। मरही माँ उपासक में आप सबका स्वागत है। आशा करता हूँ मैया की कृपा आप सब पर बनी रहे। आज मैं आपके लिए फिर से एक जानकारी लेकर के आया हूँ, तो वीडियो के अंत तक बने रहें कि दिव्य दृष्टि क्या होती है, क्या होती है त्रिकालदर्शिता। तंत्र के बहुत सारे प्रकार होते हैं, चाहे वो मेरु तंत्र हो, लिरिप्पा तंत्र हो, ग्रामीण तंत्र हो, वैदिक तंत्र हो, गुरु परंपरा के द्वारा कोई भी तंत्र विद्या सीखी जाती है तो तंत्र के बहुत सारे प्रकारों में आती है। इसी में एक प्रकार होता है त्रिकालदर्शिता, ठीक, जो कि साधना के थ्रू के माध्यम से ली जाती है। लेकिन त्रिकालदर्शिता या दिव्य दृष्टि आती कैसे है? दिव्य दृष्टि या दिव्यदर्शी लोग कैसे होते हैं? ऐसा नहीं कि इक्कीस इकतालीस दिन की साधना से ये सारी चीज़ें हो जाती हैं, है ना। जो लोग आजकल बोलते हैं ना त्रिकालदर्शी साधना, इक्कीस दिन में आपको पीछे का आगे का सबका दिखने लगेगा। त्रिकालदर्शिता एक्चुअली प्रॉपर योग से, प्रॉपर मेडिटेशन से, रात रात भर जाग करके साधना करने से आती है, रात रात भर जाग करके ध्यान करने से आती है, जिससे आपको आपके अलावा सारे चीज़ दिखने लगती है। सारी चीज़ दिखना मतलब पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़, आपके आजू बाजू कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जो नॉर्मल है, एबनॉर्मल है, पैरानॉर्मल है, जो कि किस शक्ति को बिलोंग करती है। उदाहरण के लिए कोई एक व्यक्ति आया, हो सकता वो झाड़ा लगवाने आया हो, उसको उसके कुल देवी देवता ही थोड़े रुष्ट हों, इस कारण से वो परेशान हो, तो आपको पता चल जाएगा, आपको वो दिखने लगेगा कि हाँ उसके कुल देवी देवता ये हैं और ये शक्ति उसके साथ है। उसका ऑरा आप समझ जाएंगे, वाइट है, ब्लैक है, ब्राउन है, कैसा है। दूसरी चीज़, अगर इसी के स्थान पर कोई ऐसा व्यक्ति आएगा जो कि भूत प्रेत बाधा से परेशान है, तो आपको डार्क एनर्जी, काली, एबनॉर्मल, पैरानॉर्मल सारी चीज़ें आपको महसूस होंगी और वो चीज़ आपको दिखेगी। जब वो चीज़ आपको दिखने लगेगी, वो चीज़ आपको महसूस होने लगेगी आंखें बंद करने पर, तो वो होती है त्रिकालदर्शिता। ठीक, ये चीज़ आपको खुली आंखों से भी दिखने लगती है, लेकिन एक समय आने के बाद, ये नहीं कि आपको अभी से दिखने लगे। आप सामने वाले का नाम बस देखेंगे या नाम नहीं भी देखेंगे, शक्ल देखेंगे, आपको पता चलने लगेगा। ये होती है त्रिकालदर्शिता। स्कैनिंग एक इसका छोटा सा पार्ट होता है जो कि सिर्फ उसके परसेंटेज को दिखाया जाता है, परसेंटेज को भांपा जाता है कि कितने परसेंट इसमें शक्ति है या क्या इसके साथ हो रहा है, क्या इसके साथ होगा। परंतु त्रिकालदर्शिता यही है, तीनों काल को देखना। त्रिकालदर्शिता एक्चुअली जो होते हैं, आपने बोला होगा, सुना होगा, आजकल लोग मसान की को भी त्रिकालदर्शी बताने लगे हैं। आजकल लोग भूत प्रेतों को त्रिकालदर्शी बताने लगे हैं। क्या भूत प्रेत त्रिकालदर्शी होते हैं? ऐसे कई तंत्र चैनल वाले हैं वो भूत प्रेत को त्रिकालदर्शी बताने लगे। अरे भैया सुनो, त्रिकालदर्शी एक ही है, है ना, और उसके बहुत सारे रूप हैं। महाकाल, उसके बहुत सारे रूप हैं।
जो कि जागृत अवस्था में अभी कौन है? भैरव, काली, हनुमान, मतलब जितनी दैविक शक्तियाँ हैं सारी त्रिकालदर्शी हैं। हनुमान जी के जितने रूप हैं वो सब त्रिकालदर्शी हैं, भैरव के जितने रूप हैं वो त्रिकालदर्शी हैं। ठीक, प्रेत रेत योनि फलाना ढिमका संत योनि को मत समझो कि ये त्रिकालदर्शी बना देंगे आपको, समझे? उतने वो डीप डाउन नहीं है। तो त्रिकालदर्शी होना बहुत ऊपर की बात होती है। अगर आप ये सोच रहे हो कि इकतालीस दिन से आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी तो नहीं। जब तक सपोज आप 21 दिन कर रहे हो किसी भी चीज़ की साधना, तो त्रिकालदर्शिता आपके पास नहीं आने वाली। आजकल लोग जो पेड ग्रुप चला रहे हैं ना, छः छः महीने वाले, उनके लिए है ये। अब आप एक सवाल पूछेंगे कि तो भाई त्रिकालदर्शी बने कैसे? पहली चीज़, जो आपके इष्ट हैं, जिनको आपसे खूब लगाव है, वो देवता, चाहे वो फिर भैरव हों, चाहे वो फिर हनुमान जी हों, चाहे महादेव हों, चाहे दैविक शक्ति हो, जो भी आपके इष्ट हैं, जिनको आपसे परम प्रेम है, जिसके बिना आपको ऐसा लगता है कि मेरी ज़िंदगी अधूरी है, आप जो रोम रोम में उसका नाम जपते हो ना, उससे ही आपकी त्रिकालदर्शिता खुलेगी। कैसे त्रिकालदर्शिता खुलेगी? जब आप उसकी साधना करोगे, उसकी बहुत प्रकार की साधना करोगे, उसके सारे मंत्रों की साधना करने का आप इच्छुक बन जाओगे, उसके तत्वों को अपने तत्व को विलीन कर लोगे एक दूसरे में, तब आप त्रिकालदर्शी होने के स्टेप पर चढ़ते जाओगे। जैसे फॉर एग्जांपल, मैं माँ मरही का परम सेवक हूँ, मेरे को उनके अलावा कुछ नहीं दिखता, ठीक। अब मैं उनकी जितनी भी साधना करते करते, भक्ति करते करते, पूजा पाठ करते करते, मेरा तत्व उनके तत्व पे विलीन हो गया, मैं उन पे लीन हो चुका हूँ, ठीक। मैं, मेरे को उसके आगे कुछ नहीं दिखता, मेरे को पीछे भी वही दिखती है, आगे भी वही दिखती है, दाएं बाएं ऊपर नीचे सब जगह वही दिखती है, ठीक। मैं कृष्ण में भी उसको देखता हूँ, दुर्गा में भी उसको देखता हूँ, हनुमान में भी उसको देखता हूँ, तारा में भी उसको देखता हूँ। बस जिस दिन ऐसा हो गया, ये तत्व विलीन हो जाता है, आप स्टेप बाय स्टेप बढ़ते जाते हैं, दिव्य दृष्टि और शांत होते जाते हैं। गुस्सा आपको आना एक हद तक होता है, उसके बाद बंद हो जाता है, शांत होते जाते हैं, आपको आगे का पीछे का हर किसी चीज़ का दिखने लगता है। ये चीज़ आजमाने वाले भी कई आए हैं। एक अपना खुद का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। एक था व्यक्ति, बोलता है कि मुझे ये बताओ कि मैंने कल क्या खाया था, तो मैंने उसको बता दिया था कि बेसन खाया था उसने। ये होती है त्रिकालदर्शिता, ठीक। लेकिन इसका यूज़ करना ही ठीक मेरे हिसाब से नहीं है, गलत यूज़ करना तो दूर की बात, क्या ही करेंगे, ये सब अपने लिए बना है, है ना। इसका एक तरीके से यूज़ करना काफ़ी अच्छा है, जैसे कई लोग अभी यूज़ कर रहे हैं इसको, लेकिन ये सारी चीज़ें एक हद तक ठीक है, है ना। त्रिकालदर्शी ऐसे ही बना जाता है। इसको कम से कम करने के लिए आपको बहुत साल तो नहीं बोल रहा हूँ, कम से कम तीन से चार साल के ऊपर देना पड़ता है, तब आपके अंदर वो तत्व विलीन होता है। प्रॉपर आप ये सोचे कि साधना बस से हो जाएगा तो नहीं, ये रात रात भर के ध्यान से आता है। रात रात भर आप जब जागेंगे, आप जब उस तत्व में विलीन होंगे, आप उस तत्व को समझेंगे, एक जैसे बोलते हैं ना फिलॉसफी होती है, पूरा विज्ञान को पढ़ना, वैसे आप जब उसको समझेंगे, उसको जानेंगे, उसको अध्ययन करेंगे, तब समझ में आएगा। तो कभी भी कोई भी बोले कि त्रिकालदर्शी बनना है तो बताना, त्रिकालदर्शी वही है, भैरव, महाकाल, काली, हनुमान जी, है ना, रुद्र रूप, और ये जितने हैं दैविक शक्ति, वही त्रिकालदर्शी, वो दिव्य दृष्टि खोल देगी आपकी, है ना। जो लोग बोलते हैं ना कि दिव्य दृष्टि कैसे खुलती है, आगे पीछे का कब दिख जाता है, दृष्टि वही खोल देती है। इसलिए कम से कम उसको तीन चार साल आपको देना पड़ता है, तत्व विलीन अपने अंदर करना पड़ता है, उसकी सेवा, भाव, भक्ति, पूजा। इसलिए मैंने सबसे पहले आपको बोला कि आपको जो इष्ट पसंद हो आपका, है ना, किसी गुरु के पास मत पूछो कि मेरा कौन इष्ट है, फलाना ढिमका, आपसे जिसका लगाव हो। अब ये कैसे पता करें कि आपसे किसका लगाव है? आप उसके भजन सुन रहे हो, आप उसकी लाइफ से इंस्पायर हो, आप उसकी बायोग्राफी से इंस्पायर हो, ये होता है। फॉर एग्जाम्पल आपको भैरव जी अच्छे लग रहे हैं तो आप उनसे कुछ ना कुछ तो ऐसी उनकी बातें होंगी जिससे आप उनसे इंस्पायर हो बहुत, चाहे उनका शत्रु को मारना, चाहे अधर्म के खिलाफ लड़ना, ये सारी चीज़ें। ठीक सेम कंडीशन दुर्गा जी में भी है ना, वो दुर्गा चढ़ी रणचंडी बन के ऐसा, तो जब आपको वो सारी चीज़ें सुनते हो तो आपको भाव उत्पन्न होते हैं, रोना आता है, तो समझ जाओ कि वही आपके इष्ट हैं और उसी के पीछे पड़ना है ताकि आपकी वो दिव्य दृष्टि खोले। सारी चीज़ आपको दिखेगी उससे कि फॉर एग्जांपल आप अगर शमशान के पास पहुंच रहे हैं तो आपको ये भी दिखेगा कि हाँ वहाँ पर कौन सी शक्ति बैठी है, कौन सी चीज़ कर रही है, वो आपको पूरा नॉर्मल पैरानॉर्मल सारी चीज़ का अनुभव करा देगी। डार्क एनर्जी, वाइट एनर्जी, है ना, न्यूट्रल एनर्जी, ये सारी चीज़ का ज्ञान जो आपको है ये दिव्य दृष्टि देती है। और दिव्य दृष्टि खुलने के बाद के जो अनुभव रहते हैं वो मैं आने वाले वीडियोस में बताऊंगा, क्योंकि वो अनुभव बड़े अजीब से रहते हैं। वो अनुभव ऐसे रहते हैं कि आप समझ नहीं पाओगे कि आपके साथ हो क्या रहा है। कई बार जो इंसान है बड़ा विचलित हो जाता है, क्योंकि उसमें कुंडली जागरण की अवस्थाएं भी काफ़ी होती हैं, नाड़ी चक्र की अवस्थाएं भी होती हैं, उसमें खिंचाव, दर्द महसूस होना, जो आपका सहस्त्रार्थ होता है उसमें अजीब सा एक उथल पुथल मचना, इस कारण से अगर उसको बैलेंस नहीं किया जाता तो लोग पागल भी हो जाते हैं, है ना, ये सारी चीज़ें होती है। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई हो दिव्य दृष्टि के बारे में। जय माँ मरी।